एक जनकार एक जल्वा एक समा एक सुरूर बिलकुल यही ऐसासाथ दिल में बेसाख्दव भरते हैं जब समाथ से सुफ्यान मलिक के रबाब की आवाज गरे मिलती है रबाब कश्मीर की लोख मूसीकी से जुड़ा वो साज है जो नगमे के बीट को रेगुलेट करने में खासा एहम तसवूर किया जाता है लेकिन डाउन डाउन स्री निगर के नौशेरा इलाके से ताल्लुक रखने वाले सुफ्यान मलिक ने रबाब को इन्फरादी हैसियत से पॉपिलार्टी दिलाने में जो काम किया है वो अपनी मिसाल आप है तीन लवंबर दोहजार अठारा को जब कश्मीर में भारी बर्फबारी हो रही थी सुफ्यान को अचानक कुछ अलग करने की इंस्पिरेशन जाने कहां से मिली शायद बर्फ के मोटे मोटे गालों से या शायद जमी पर फैली बर्फ की सफैद खुशनमा कालीन से उसे ख्याल आया कि वो पुने के अपने दोस्तों को बर्फ का बर्फबारी का नजारा कराएंगी फिर सोचा कि इस हुसन को दुबाला करने के लिए कुछ और होना चाहिए और यही कॉंसेप्ट बुनियार ढहर गया उस वीडियो की जिसने इंटरनेट पर अभी तक लाखों वीउस पाई हैं और सैकडू शेयर्स भी यह विडियो सुफ्यान को 18 मरतबा शूट करना बढ़ा क्योंके कडाकी की ठंड के बाइस रबाब के तारूं पर उंगलिया ठहराना मुश्किल हो रहा था आखरेकार सुफ्यान का जुनून जीत गया और संगीत से उसकी महबत का एसास ना सिर्फ पुने में उसके बैच मेट्स को हुआ बलके दुनिया भर में लाखों और शेयदाईयों को सुफ्यान मलिक अगर्ची सिर्फ 19 सार के नوجवान है लेकिन रबाब से उसका रिष्टा कई बरस का है 2017 में उसने HBO टेलिवेजन चैनल के Game of Thrones शो के लिए रबाब पर थीम म्यूजिक बजाया जिसे सुनकर सब दंब खुद रह गए इसके रबाब सुफ्यान ने Pirates of Caribbean नामी Hollywood फिल्म के थीम सॉंग पर मबनी एक म्यूजिकल फ्यूजन में रबाब बजाकर तहल का मचा दिया रबाब के लगवी माना है रूख की सदा और सुफ्यान मलिक का रबाब सचमुर्च रूख की सदाओं का तर्जमान है